साथियों, जब भी हम ट्रेड करते हैं और किसी भी पेयर के ऊपर जब हम बाय ऑर्डर या सेल ऑर्डर लगाते हैं तो हम एक Lot Size तय करते हैं। वो हम Lot Size अपने हिसाब से तय करते हैं कि हम अपना Lot Size क्या रखें और ये लोट क्या होता है, किस प्रकार हम इसको एडजस्ट करेंगे, कितना हम ये साइज रखेंगे, ये सारा सीखेंगे बिल्कुल बारीकी से, स्टेप बाय स्टेप। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है Manoj kumar और आप देख रहे हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Computer Guruji चैनल को और टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को दबाइए।
देखिए, Lot Size को पूरी तरह समझने के लिए आपका इस वीडियो में अंत तक बने रहना जरूरी है। हम जानेंगे कि Lot Size क्या है और इससे हमारी trading में क्या फ़र्क पड़ता है। कि जो Lot Size होता है वो चार तरह का होता है। पहला स्टैंडर्ड लोट, फिर मिनी लोट, एक माइक्रो लोट और एक नैनो Lot Size होता है। हम तीन Lot Size को ही एक्सप्लेन करेंगे क्योंकि नैनो लोट को जल्दी से कोई प्लेटफार्म सपोर्ट नहीं करता है। कोई कोई प्लेटफार्म ही है जो नैनो लोट को सपोर्ट करते हैं। तो सबसे पहला आता है स्टैंडर्ड लोट। इसको हम डिकोड करते हैं वन यानी कि वन पॉइंट ज़ीरो में, और एक स्टैंडर्ड लोट के अंदर एक लाख यूनिट्स होती हैं। अब हम आपको ये समझा दें कि ये एक लाख यूनिट्स का क्या मतलब है। जब आप फॉरेक्स में नया अकाउंट ओपन करते हैं तो उस वक्त आपसे एक ऑप्शन आता है जहां पे आपसे पूछा जाता है कि आपकी बेस करेंसी क्या है। आप वहां पे बेस करेंसी चुनते हैं और ज़्यादातर मैक्सिमम यूएसडी चुनते हैं। तो हम यहाँ पे यूएसडी को ही लेके चलेंगे। तो हम यहाँ पे मान लेते हैं कि एक स्टैंडर्ड लोट का मतलब हो गया एक लाख यूएसडी। इसी प्रकार यदि आपने कोई दूसरी करेंसी चुनी है तो उस हिसाब से इसको डिफाइन कर सकते हैं। तो हम इसको एक लाख यूएसडी मान लेते हैं। और अब ये एक लाख यूएसडी क्या है, यदि मान लीजिए आपके अकाउंट का जो लीवरेज टाइम है वो 200 टाइम्स है, यानी आपका जो पोर्टफोलियो है उसका जो लीवरेज दिया जा रहा है वो 200 गुना दिया जा रहा है, तो उसके हिसाब से तो आपको एक स्टैंडर्ड लोट ओपन करने के लिए आपके अकाउंट में 500 डॉलर होने ज़रूरी है। यानी कि एक स्टैंडर्ड लोट का आप ट्रेड ओपन करना चाहते हो तो उसके लिए आपका जो पोर्टफोलियो है वो 500 डॉलर होने चाहिए। यदि आपके अकाउंट का लीवरेज 200 टाइम्स का है तो इस स्थिति में हम एक स्टैंडर्ड लोट से ट्रेड करते हैं तो हमको कितना प्रॉफिट और लॉस हो सकता है। तो मार्केट जब अप डाउन होता है तो उसको हम पिप्स बोलते हैं कि कितने पिप्स मार्केट अप गया, कितने पिप्स मार्केट डाउन आया। और ये पिप्स क्या है इसको भी मैं एक पर्टिकुलर वीडियो में डिटेल से समझाऊंगा, लेकिन अभी मैं आपको समझा देता हूं कि एक पिप का मतलब यहाँ पे होगा दस डॉलर यदि आप एक स्टैंडर्ड लोट से ट्रेड लगाते हैं तो। और मार्केट टेन पिप्स अप या डाउन जाता है, मान लीजिए आप यूरो यूएसडी में ट्रेड कर रहे हैं और यूरो यूएसडी का प्राइस है one point one zero zero zero, इससे ये 1.1010 हो गया, यानी कि 10 पिप्स यानी कि 10 टिप्स का अप और डाउन हुआ, तो आपको यहाँ पे 100 डॉलर का प्रॉफिट या लॉस हो सकता है। तो आप ये देख सकते हैं कि हमने वन स्टैंडर्ड लोट यदि लगाया है तो सिर्फ 10 पिप्स अप डाउन होने पर ही हमको सीधा सीधा 100 डॉलर का लॉस भी हो सकता है या 100 डॉलर का प्रॉफिट भी हो सकता है। तो इस स्थिति में काफ़ी रिस्क बना रहता है। इसके बाद आता है मिनी Lot Size. इसका साइज होता है 0.1 और वन मिनी लोट बराबर होता है दस हज़ार यूनिट्स के, यानी कि दस हज़ार यूएसडी के। तो आप 0.1 मिनी लोट से ट्रेड स्टार्ट करते हैं और यदि आपके अकाउंट का लीवरेज टाइम्स 200 टाइम्स है, यहाँ भी हम 200 टाइम्स ही मान के चलते हैं, तो एक मिनी Lot Size ओपन करने के लिए आपके अकाउंट में 50 डॉलर होने ज़रूरी है। यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस की बात करते हैं। यहाँ पे वन पिप का मतलब होता है एक डॉलर, और अगर 10 पिप्स अप या डाउन चला जाता है तो उसी एग्जाम्पल के साथ मान लीजिए यूरो यूएसडी 1.1000 से 1.1010 हो जाता है, यानी कि 10 पिप्स अप या 10 पिप्स डाउन हो जाता है, तो इस स्थिति में हमको सीधा सीधा 10 डॉलर का प्रॉफिट या 10 डॉलर का नुकसान हो सकता है। तीसरे नंबर पे आता है माइक्रो लोट। माइक्रो लोट का मतलब होता है 0.01 और वन माइक्रो लोट बराबर होता है 1000 यूनिट्स के, यानी कि 1000 डॉलर के। तो माइक्रो लोट ओपन करने के लिए यदि आपके अकाउंट का लीवरेज 200 टाइम है तो एक माइक्रो लोट ओपन करने के लिए आपके अकाउंट में पाँच डॉलर होने चाहिए। इसमें हम प्रॉफिट लॉस की बात करें तो इसमें वन पिप बराबर होता है 0.10 डॉलर के, यानी कि 10 सेंट के बराबर होता है। और इसमें यदि 10 पिप्स अप डाउन हो जाए तो जो यूएसडी का प्राइस है 1.1000 टू 1.1010, यानी कि 10 पिप्स अप या 10 पिप्स डाउन चला जाता है, तो इस स्थिति में जो आपका प्रॉफिट या आपका लॉस होगा वो होगा वन डॉलर का। तो अब आप इसे आइडिया लगा सकते हैं कि trading में Lot Size कितना महत्वपूर्ण है। और यदि आपको Lot Size का कोई अनुमान नहीं है, कोई आइडिया नहीं है, तो हो सकता है कि आप इस मार्केट में ज़्यादा समय तक ना टिक पाएँ। तो अब आपको अपने पोर्टफोलियो के हिसाब से कितना Lot Size लेना है वो आपने डिसाइड करना है। तो उम्मीद है आप Lot Size को पूरी तरह से समझ गए होंगे। इसी प्रकार और भी अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहिए। उम्मीद करूंगा साथियों वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। हमारे वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।